हाई यूट्यूबर्स अच्छा आज मैं आपको कुछ इम्पोर्टेंट चीज़ें बताने वाला हूँ कि आप अपनी बैटरी की कंडीशन कैसे चेक कर सकते हैं कि आपकी बैटरी ठीक से चार्ज हो रही है या नहीं हो रही या उसमें प्रॉब्लम क्या है। तो इस बैटरी पैक को आप देखें, इसकी पहले भी मैं एक वीडियो अपलोड कर चुका हूँ। इसके ऊपर वोल्ट मीटर है, स्विच है और ये 30 एम्पेयर का जो है बैटरी पैक है। इसके ऊपर टोटल 54 सेल्स लगाए गए हैं। ये इसकी दो रोज़ जो हैं, ये एक सेल की हैं, सेकंड दो रोज़ सेकंड सेल और ये इसका थर्ड सेल है। ये थ्री एस बैटरी पैक है ट्वेल्व वोल्ट का और ये फुल चार्ज होता है ट्वेल्व पॉइंट सिक्स पर। इस टाइम पर मीटर इसके 12.5 शो कर रहा है और वैसे इसकी चार्जिंग जो है वो काफ़ी मतलब 12.78 के करीब करीब चल रही है। तो मैं आपको थोड़ा सा इसकी कंडीशन बताऊं, इसके साथ ये चार्जर अटैच्ड है जो कि थर्टीन वोल्ट्स का है और स्पेशली लिथियम के लिए डिज़ाइंड है ये चार्जर। अगर हम इस बैटरी पैक के वोल्टेजेस हम चेक करें, ओवरऑल वोल्टेजेस जो इसके टोटल हमारे पास वोल्टेजेस आ रहे हैं इस टाइम पर, तो ये मैं आपको वोल्टेजेस चेक करके बताता हूँ। असल में थोड़ा सा कैमरे का मसला आ रहा है, मैं इसको एक जगह किसी प्लेस पर सेट कर लेता हूँ जहाँ से आपको सारी चीज़ें जो है इजीली अच्छा जो है ना व्यू भी आता रहे और सही से क्लियर हो जाएं सारी चीज़ें। तो इसके मैं कैमरे को यहाँ पे इस जगह पे सेट कर लेता हूँ ताकि आपको सारी ही चीज़ें जो है ना इसकी नज़र आने लग जाएं। अच्छा, ये हमने मीटर रख दिया, तो इसके हम अब वोल्टेजेस चेक करते हैं, फर्स्ट में कितने हैं और सब में टोटल ओवरऑल। तो टोटल ओवरऑल वोल्टेजेस देखें आप 12.79 है इस बैटरी पैक के। तो ये इस टाइम पर क्योंकि ये लिथियम बैटरी जो लिथियम चार्जर है ये उसके साथ अटैच्ड है और ये इसको 13 से ज़्यादा वोल्टेज पर चार्ज करता है अकॉर्डिंग टू बीएमएस। अब फर्स्ट सीरीज़ के अगर हम वोल्टेजेस चेक करते हैं तो ये आ रहे हैं 4.26। सेकंड अगर हम सीरीज़ चेक करें तो वो हमारे पास आ रहे हैं 4.26 और थर्ड सीरीज़ चेक करें तो 4.25 26, थर्ड भी 4.26। तो ये बैलेंस लीड से मैंने इसके वोल्टेजेस चेक किए हैं, जो बैलेंस लीड्स हमने इसके साथ अटैच की हुई हैं। अब इसमें डिस्कस करने वाली मेन जो बात है ना वो ये है कि इसको मैं इस टाइम पर बैलेंस चार्जर के साथ चार्ज नहीं कर रहा। इसको मैंने पहले ही ऑलरेडी बैलेंस्ड किया हुआ था, पहले वाली वीडियो में हमने ये चीज़ें वोल्टेजेस चेक किए हैं, पॉइंट वन का डिफरेंस था, बाकी ओवरऑल तीनों सीरीज़ इसकी बैलेंस थी। अब यहाँ अब इस मीटर पर जो हमने चेक किया है तो आप देखें ये एक नॉर्मल चार्जर से चार्ज हो रहा है, सिंगल दो लीड से, और ये अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल जो है ना बैलेंस चार्ज हो रहा है, बिल्कुल सही से, मतलब ये बैटरी पैक बैलेंस चार्ज हो रहा है और किसी तरह के हमें कोई भी इसके साथ बैलेंस चार्जर की नीड नहीं हुई।
हाँ, तो ये बात कर रहे थे हम इस बैटरी पैक के ऊपर। तो इसकी सीरीज़ जो होती है, जिस तरह से मैंने अभी आपको दिखाया, ये एक नॉर्मल चार्जर के ऊपर चार्ज हो रही है और यही एक अच्छे बैटरी पैक की जो है ना क्वालिटी होती है। अच्छा, इसके अंदर सेल्स देखें तो ये 1869 जैसे एक सेल के ऊपर की रीडिंग नज़र आ रही है। बाकी सेल्स के ऊपर तो इस साइड पर टेप लगी हुई है इसलिए क्लियर नज़र नहीं आ रहा है। इसमें 1800 से 2000 वाले सेल यूज़ हुए हैं और ये 30 प्लस एम्पेयर का बैटरी पैक है। और इसकी कंडीशन, अब बैटरी पैक आप अगर अपने पास बनाते हैं या आप कहीं से परचेज़ करते हैं तो ये चीज़ें जो है ना, कुछ जो मैं आपसे डिस्कस कर रहा हूँ, एक इस तरह का आप मीटर ले लें, ये तकरीबन आपको हज़ार, बारह सौ, चौदह सौ इसके करीब करीब आपको शायद प्राइस में मार्केट से ये मीटर मिल जाए। अब शायद इसकी प्राइसेस ज़्यादा भी हो गई हों, कुछ कंफर्म नहीं है, बट एक नॉर्मल हल्का फुल्का मीटर आप ले लें, उसमें ज़्यादा फंक्शन भले ना हो, तो आप हर सीरीज़ के जो है ना आप वोल्टेजेस चेक कर लिया करें इसी तरह से जैसे मैंने आपको बताए हैं। तो अब ये नॉर्मल चार्जर के साथ भी आप देखें, ये बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह बैलेंस चार्ज हो रही है। तो ये एक अच्छे बैटरी पैक की जो है ना क्वालिटी होती है कि आपने इस तरह से उसके कनेक्शंस किए हैं, वायरिंग की है, इस तरह से बैलेंस पैक करके आप कस्टमर को दे रहे हैं। अब ये बैटरी पैक अगर फ़र्ज़ करें, जैसे ये मैं कल सुबह जो है ना कस्टमर को भेज दूंगा, अब ये बैटरी पैक ओके है, हंड्रेड परसेंट रेडी है, फाइनल है। अब ये बैटरी पैक जाता है कस्टमर के पास, वो इसको एक नॉर्मल चार्जर के साथ चार्ज करता है, तो आप देखें ये ऑटोमेटिकली बीएमएस के थ्रू बिल्कुल बैलेंस चार्ज हो रहा है, किसी तरह का इम्बैलेंस इसमें नहीं है। अब फ़र्ज़ करें, आज एक और चीज़ भी मैं आपको बताऊं, अगर कभी कभार छः महीने बाद, आठ महीने, साल बाद या अगले सीज़न में आपने बैटरी पैक उठाया और उसकी सीरीज़ अगर ऊपर नीचे हो भी गई हैं, तो आप उसको कैसे बैलेंस कर सकते हैं। तो जैसे ये एक ट्रांसपेरेंट बैटरी पैक है और ये इसकी बैलेंस लीड्स भी है। अब लिपो चार्जर के थ्रू आप इसको बैलेंस्ड कर लें। लिपो चार्जर जो है ना, पहले भी मैंने आपको वीडियोस में दिखाया हुआ है, मैं इसमें भी आपको दिखा देता हूँ। ये जो चार्जर है ना, ये लिथियम चार्जर है। अब देखें इसकी सीरीज़ में थोड़ा सा प्रॉब्लम आया था इस बैटरी पैक में, तो मैंने क्या किया, इसको डायरेक्टली कनेक्ट कर दिया ताकि ये जो है ना बैलेंस चार्ज होने लग जाए। अब आप देखें मैं एक सीरीज़ को चार्ज कर रहा हूँ, तकरीबन 5000 का जो है ना 5 एम्पेयर इसने इसको दे दिए हैं, 4.2 पे ये वोल्टेज लेके आ रहा है। मैं वन एस इसका चार्ज कर रहा हूँ, इसको डायरेक्टली ये वायर्स अटैच की हैं और वन एस पे जो है ना मैं इसकी चार्जिंग कर रहा हूँ। तो आप भी इस तरह से कर सकते हैं। अगर कभी आपके बैटरी पैक में प्रॉब्लम आ भी जाए कभी भी, तो आप या तो लिपो चार्जर के थ्रू उसको बैलेंस चार्ज कर लें। ये लीड्स मैंने ऑलरेडी निकाल के साथ में रखी हुई हैं, ये वैसे इसके साथ इनको अटैच कर दिया है क्योंकि ये अभी यूज़ में नहीं है। जब आप बैलेंस करने लगें तो टेप उतारें और लीड्स को यूज़ कर लें, वापस टेपिंग कर दें, तो ये आपको प्रॉब्लम नहीं करेंगे, बिल्कुल अटैच्ड हो गई हैं साथ में।
अब नॉर्मली आप इन दो से चार्ज करते हैं। अब अगर आपके पास लिपो चार्जर नहीं है, बैलेंस लीड्स के थ्रू आप नहीं कर सकते, तो एक ईजी मेथड मैं आपको बताता हूँ। आप पावर बैंक का एक सर्किट लें, उसका प्लस पॉइंट आप सेल के प्लस साइड पर रखें, माइनस पॉइंट माइनस की तरफ से लगाएं। यहाँ पे छोटा सा आप इसको कट करके एक कनेक्शन बना दें, इसके साथ सोल्डर कर दें, वायर लगा दें, बाद में आप बैलेंस करने के बाद वायर उतार भी सकते हैं। अब यहाँ से आप और यहाँ से आप इनपुट ले लें। अब ये आपकी पूरी की पूरी सीरीज़ या आपके 18 के 18 सेल सारे के सारे ये बैलेंस्ड हो जाएंगे। इनको आप पहले पावर बैंक के सर्किट से फुल कर लें 100%, देन आप ये सेकंड वाली जो दो सेल्स हैं, अच्छा इनमें ये, ये दोनों रोज़ जो है ना ये आपस में कनेक्टेड हैं। आप चाहे यहाँ कनेक्शन करें, चाहे यहाँ करें, चाहे नीचे किसी जगह पे भी कनेक्शन कर दें इन पूरे 18 सेल्स के साथ। सेकंड ऑपोजिट साइड पे भी सेम ऐसे। फिर आप दूसरी दो रोज़ ले लें, दूसरी वाली ये, इनमें भी आप इसी तरह से जो है ना किसी भी एक सेल के साथ कनेक्शन करें पावर बैंक के सर्किट का, इसको फुल कर दें। फिर आप थर्ड वाले को कनेक्शन करके इसको भी फुल कर दें। आप देखें आपका बैटरी पैक 100% फुल तीनों सीरीज़ हो चुकी होंगी, बैलेंस्ड हो जाएंगी। उसके बाद आप इसको एक नॉर्मल चार्जर के साथ अटैच कर दें और चार्जिंग नॉर्मली इसको आप चार्ज करते रहें, नॉर्मली डिस्चार्ज करें, फिर नॉर्मली चार्ज करें, नॉर्मली डिस्चार्ज करें, तो आपका ये बैटरी पैक 100% बैलेंस्ड हो चुका होगा। फिर आपके पास ये बिल्कुल नॉर्मल वर्किंग कर, करेगा। अब देखें एक नॉर्मल जो पावर बैंक का सर्किट है वो 300 से 500 का आपको इजीली मिल सकता है, नहीं तो पुराने पावर बैंक्स आपके पास पड़े हैं उनका भी आप सर्किट यूज़ कर सकते हैं। उनके थ्रू आप इस बैटरी पैक को बगैर लिपो चार्जर के आप बैलेंस्ड कर सकते हैं। थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी, एक एक रोज़ को अलग से चार्ज करना पड़ेगा। और ये बैटरीज जो होती हैं लिथियम की बैटरी, इस तरह से हम आपको इंशाल्लाह डिज़ाइन कर कर देंगे कि आपके पास आप खुद भी इनकी रिपेयरिंग ईजी हो जाएगी, बैलेंसिंग करनी ईजी हो जाएगी। सारी की सारी चीज़ें हम आपको व्हाट्सअप पे गाइड कर देंगे। बैटरी पैक के छः महीने, एक साल, डेढ़ साल बाद भी आप कॉन्टैक्ट करते हैं, हम आपको इंशाल्लाह गाइड करेंगे इन चीज़ों के ऊपर। तो ये सारी चीज़ों के बारे में हम आपको बताते रहेंगे और चैनल को ज़रूर Subscribe रखें ताकि इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको मिलती रहा करें और आप अप टू डेट रहें। अब इस बैल इस बैटरी पैक के आप यहाँ हमने जो ओवरऑल वोल्टेजेस देखे हैं यहाँ से वो 12.78 आ रहे थे, यहाँ पर देखें 12.6 मतलब 100% फुली चार्ज, और यहाँ पे ये 12.5 शो कर रहा है। अच्छा, थोड़ी बहुत मीटर्स में जो है ना वेरिएशंस आती हैं। अब ये देखें ऑन कर ऑफ करके ऑन किया 12.6 पे आ गया। ये थोड़ी बहुत वेरिएशंस आती हैं, इसमें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, इतना मीटर्स में चेंजेस जो है ना वो आ जाती हैं। तो इसके ऊपर अगर हम वापस इसके वोल्टेजेस चेक करते हैं, अगर कि हमारे पास कितने आ रहे हैं। अब ये वन हैंड से जो है ना चेक करना मुश्किल है और इसकी एक लीड भी जो है वो बार बार मूव हो जाती है, टेढ़ी हो जाती है। इसको खैर मैं एल्फी करके इसकी सेटिंग करके इसको एक जैक की शेप दे दूंगा, तो फिर जो है ना ये लीड हमारी मूव नहीं करेगी। एल्फी से ये बिल्कुल ओके हो जाएगी, सेट हो जाएगी अपनी जगह पर और बिल्कुल मूव नहीं करेगी।
तो अभी मैं आपको इसके, अच्छा ये जो बीएमएस है ना, ये 12.6 पे ऑफ नहीं करता, ये 12.6 पे चार्जिंग फुल करता है, ये ऑफ करता है बैटरी को 12.9 तक चली जाएगी ना तो करेगा। अभी देखें 12.80 पे आ गई है, पहले 12.78 पर थी, अब 12.80 पर आ चुकी है। ये इसको फुली, अब देखें अब मैंने लीड्स अटैच की एक फर्स्ट और एक लास्ट में, इन दोनों से। अब राइट साइड हमारा नेगेटिव है, वहाँ पे मैंने रेड वाली लगाई तो ये माइनस का साइन साथ में दे रहा है मीटर के ऊपर। आप देखें ये रेड वाली मैंने इस साइड पर अटैच की हुई है माइनस पर, तो इसलिए माइनस का इसने साइन दिया है हमें। तो ये 12.8 पर जो है ना इस टाइम पर ये बैटरी पैक को चार्ज कर रहा है, तो ये इसको फुल कर देगा, 12.9294 पे आएगा। ये बैटरी को बिल्कुल 100% करके ये टर्न ऑफ कर देगा, बीएमएस इसको कट ऑफ कर देगा। तो ये भी बीएमएस का आपको फंक्शन पता चल जाएगा। अभी बैटरी सेल्स के अंदर कैपेसिटी है तो सेल्स चार्ज हो रहे हैं। अच्छा, इन सेल्स की एक मैं आपको बात बताऊं, ये 4.20 पर वैसे फुल चार्ज हो जाते हैं, लेकिन अगर 4.30 पर भी चले जाएं तो किसी तरह का कोई इशू नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं आती। 4.35 पर भी चले जाएं, 4.45 तक इनके अंदर गुंजाइश होती है। अगर 4.45 या 4.5 तक चले जाते हैं तो ये हीटअप होना शुरू हो जाते हैं, तो प्रॉब्लम कर सकते हैं। और इन चीज़ों को कंट्रोल करता है ये बीएमएस। ये अभी अच्छा, जिस टाइम पर आप चार्जर लगा कर रखते हैं ना, उस टाइम पर वोल्टेजेस इंक्रीज़ हो चुके होते हैं। फिर जैसे ही आप चार्जर ऑफ करें तो आप देखेंगे वोल्टेजेस डाउन हो जाते हैं। अब ये बैटरी पैक इसको फुली करेगा जिस टाइम पर 12.94 पे आके यहाँ पे, फिर ऑटोमेटिकली इसके वोल्टेजेस 13 पे चले जाएंगे, क्योंकि फिर ये बीएमएस ट्रिप कर जाएगा, कट ऑफ कर देगा और ये चार्जर के एक्चुअल वोल्टेजेस हमें शो होने लग जाएंगे 13। और उस टाइम पर आप इसके अपने वोल्टेजेस देखेंगे ना बैटरीज के, तो वो मीटर से हम चेक करेंगे, वो आ रहे होंगे 12.7 तक, क्योंकि वैसे तो वो 12.9 पे चार्ज कर रहा होगा। जैसे ही चार्जर हटेगा तो उसके अपने वोल्टेजेस आ जाएंगे 12.7 से लेकर 12.8 के अंदर अंदर। उस टाइम पर हमारा बैटरी पैक बिल्कुल 100% चार्ज होगा, फुल हमें बैकअप देगा क्योंकि बैलेंस्ड हो चुके होंगे। अच्छा, बैलेंसिंग क्यों ज़रूरी है? देखें, ये बीएमएस असल में इसके साथ हर सेल का जो है ना प्लस और माइनस कनेक्टेड होता है। मैंने आपको कनेक्शंस में बताई हुई हैं ये चीज़ें। सेंसिंग वायर्स होती हैं, दो इसके सेंसिंग कनेक्शंस होते हैं और दो आउटपुट के होते हैं। तो चारों इसके साथ कनेक्टेड हैं, चारों सेल, तीनों सीरीज़ के सारे पॉइंट, एक इधर से, दूसरा, फिर तीसरा इधर से, चौथा इधर से, मतलब चारों पॉइंट्स कनेक्टेड होते हैं। अब होता क्या है, अगर आपका बैटरी पैक इम्बैलेंस होगा, बैटरी पैक आपका बिल्कुल ओके है, सेल ओके है, सिर्फ इम्बैलेंस है, तो उससे नुकसान क्या होगा और नुकसान चार्जिंग और डिस्चार्जिंग में क्या होगा दोनों तरफ।
डिस्चार्ज के टाइम ये होगा, अगर एक सेल आपका 3.5 तक चार्ज है, दूसरे बाकी 4.2 पे है। अब जब उन पे लोड पड़ेगा ना तो वो लोड यहाँ से स्टार्ट होता है और यहाँ से निकलता है, सारी सेल की सीरीज़ के अंदर से हो के निकलता है। अब वो क्या करेगा कि फोर थ्री पॉइंट फाइव वाला उसके ऊपर भी लोड पड़ा, बराबर के एम्पेयर निकल रहे हैं, वो जल्दी डाउन जाएगा और जो बाकी 4.2 वाले होंगे वो आहिस्ता आहिस्ता जब तक 3.5 पे पहुंचेंगे ना तो 3.5 वाला 3 पे पहुंच चुका होगा और बीएमएस को जैसे ही पता चलेगा कि एक सीरीज़ हमारी 3 पे चली गई है, वो क्या करेगा, वो लोड ऑफ कर देगा। तो आपको प्रॉपर बैकअप नहीं मिला, आपको वो जो दो सीरीज़ हैं उसके अंदर से आधा आधा बैकअप मिला और इस एक सीरीज़ का भी आपको हाफ बैकअप मिला, तो आपके बैटरी पैक का बैकअप हो गया हाफ। अब आप वापस जब चार्जिंग करेंगे ना तो ये ओवरऑल चार्ज करेगा नॉर्मल चार्जर के थ्रू। उसमें क्या होगा, बीएमएस जो है ना वो बिल्कुल स्लोली बैलेंस करता है, बिल्कुल स्लो बैलेंस करता है। अब इसमें प्रॉब्लम क्या आएगी, आप नॉर्मली चार्ज करेंगे आपका बैटरी पैक अगर इन केस इम्बैलेंस हुआ है तो, तब मैं ये बता रहा हूँ, नॉर्मल कंडीशन में नहीं बता रहा, इम्बैलेंस की कंडीशन में तब ये होगा कि आपका बैटरी पैक जो 3.3 पे चले गए ना, दूसरे 3.5 पर हैं, तो ये, ये वापस चार्ज होगा सेम ऐसे जैसे डिस्चार्ज हुआ वैसे ही चार्ज होगा। जो 3.5 वाले हैं वो चार्ज होके जल्दी 4.2 पे चले जाएंगे, जो 3 वाला है वो ज-, चार्ज होके 3.5 पे आके रुक जाएगा। जैसे ही इसको बीएमएस को पता चलेगा कि हमारे पास कोई भी एक भी सीरीज़ 4.2 पे चली गई है, तो बीएमएस क्या करेगा, आगे चार्जिंग ऑफ कर देगा। इससे ये प्रॉब्लम आएगा कि वो एक सीरीज़ हमारी फुली चार्ज नहीं होगी, आधी चार्ज हो रही है आधी डिस्चार्ज हो रही है। इसके लिए आपको करना ये होगा, एक दिन पावर बैंक का सर्किट लगाएं, इसको फुली आप चार्ज कर लें, बस ओके, काम आपका बिल्कुल ओके हो गया। अब आपको 100% बैकअप मिलना शुरू हो जाएगा। मतलब ये इतना इजी काम है इन बैटरी पैक्स को बैलेंस करना, इनको देखना, इनकी सर्विस करना, इनको रिपेयर करना, इनसे बैकअप प्रॉपर लेना। आप एक साल बाद बैटरी पैक उठाते हैं, अगर पड़ा भी रहा है तो अगर सेल्स आपके ज़्यादा ज़्यादा इम्बैलेंस होंगे और कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। आप हर सीज़न से पहले एक दफ़ा बैलेंस कर लें और फिर यूज़ करें। सबसे बेहतर तरीका ये है कि आप बैटरी को बिल्कुल एम्प्टी छोड़ें ना, बिल्कुल खाली करके बंद करके ना छोड़ें। आप उसके ऊपर एक लाइट एलईडी कम अज़ कम वही यूज़ रखें, चार्जर अटैच रखें। सर्दियों के मौसम में आप पंखा नहीं चला रहे, आप दो तीन एलईडीज लाइट्स अटैच कर दें, वो रात के टाइम आप चला लिया करें, लोड शेडिंग में वो चलती रहें। वापस बिजली आई, बैटरी पैक चार्ज हो, फिर डिस्चार्ज हो, फिर चार्ज हो, वो फिर आपका बैटरी पैक बैलेंस्ड रहेगा। अगर कभी इन और हर सीज़न से पहले आप एक दफ़ा जो है ना बैटरी पैक को बैलेंस कर लिया करें, बस ये बेस्ट तरीका है, सबसे अच्छा बेस्ट वे है। अगर आपका ये कुछ टिप्स हैं जो मैं आपको बता रहा हूँ, बैटरी पैक्स को आप तो एक तो बैलेंस कर सकते हैं। अच्छा, अब आपने एक बैटरी पैक परचेज़ किया, अब उसके बाद आपके आठ से दस साल सुकून से गुजर सकते हैं अगर ये आप एक दो छोटी छोटी चीज़ों को ख्याल करें और ख़ुद से इनकी इनको सेट करते रहें। अदरवाइज़ लीड एसिड बैटरीज में आप पानी डालते रहते हैं, ख़त्म हो जाता है, प्लेटें उसकी जल जाती हैं, वो चलता रहता है, नीचे पानी गिर जाए तो निशान पड़ते हैं और एक सीज़न के बाद वो बैटरी पैक बैकअप देना छोड़ जाती है।
तो वो तो बिल्कुल अजाब बन जाता है लीड एसिड बैटरीज़ को चलाना। लेकिन ये बैटरी पैक्स इतने माशाल्लाह ज़बरदस्त होते हैं कि ये सालों साल आपके पास चलते हैं। ये लिथियम टेक्नोलॉजी है जो आपके मोबाइल फ़ोन्स में भी यूज़ होती है, ये सेम वही टेक्नोलॉजी है। तो आप खुद सोचें मोबाइल की बैटरीज़ कितना अरसा चलती हैं। वो वन एस होता है, वो कभी भी इम्बैलेंस नहीं होता, वो एक ही सेल की एक ही सेल होता है, एक ही बैटरी होती है। 3.7 वोल्ट वाली जो फुल होती है 4.2 पे। इसमें तीन सीरीज़ होती हैं, इसलिए आपको सिर्फ बैलेंसिंग का थोड़ा ख्याल करना पड़ता है, बाकी इसमें कुछ भी नहीं करना पड़ेगा। आप इसको नॉर्मली प्रॉपर इसको यहाँ से चार्ज करें, यहाँ से आप डिस्चार्ज लें, बस आपका बैटरी पैक ओके चलता रहेगा, आपको अच्छा माशाल्लाह बेहतरीन किस्म का बैकअप मिलता रहेगा, किसी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो इसलिए आप इन बैटरी पैक्स को प्रेफर करें, यही रिकमेंडेड हैं। आगे जाके लिथियम ही हर जगह पर चलने हैं और लिथियम बैटरी पैक्स बनवाने के लिए आप व्हाट्सएप पे हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारी online deliveries all over Pakistan available हैं और पेमेंट जो है वो एडवांस होती है, दो एपिसोड्स में होती है। हम किसी भी कस्टमर को ये नहीं कहते कि आप टोटल पूरी की पूरी पेमेंट हमें फ़र्स्ट टाइम ही कर दें। आप पहले बुकिंग पेमेंट करें, हाफ पेमेंट आप सेंड करें, आपका ऑर्डर बुक हो जाएगा फिफ्टी परसेंट पे। उसके बाद आपका बैटरी पैक रेडी हो जाएगा। जिस दिन रेडी हो इसी तरह से वीडियोस बना के टेस्टिंग, चार्जिंग, हर चीज़ आपकी चैनल के ऊपर शेयर की जाएगी। आप वीडियो देखें, आप सेटिस्फाई हो जाएं, उसके बाद आपको इन्फॉर्म किया जाएगा कि आपका बैटरी पैक रेडी है और आज डिस्पैच होना है या कल सुबह अर्ली मॉर्निंग डिस्पैच हम कर देंगे। आप पेमेंट कर दें, remaining payment with delivery cost, और आपका बैटरी पैक उसी दिन डिस्पैच हो जाएगा। और शाम के टाइम पर जब ये सक्खर सिटी पहुंच जाए, वहाँ से हमें एक जो ट्रैकिंग नंबर होता है वो जनरेट हो जाता है और विद पिक आपको वो ट्रैकिंग नंबर सेंड कर दिया जाएगा। आप उसे ट्रैक कर सकते हैं। आपका पार्सल जो है अगर कराची में आपको चाहिए तो सेकंड डे पहुंच जाएगा, अगर आपको पंजाब में चाहिए तो थर्ड डे पहुंच जाएगा, थर्ड या फोर्थ डे में। और पंजाब और अगर के पी के वगैरह में चाहिए, मर्दान उस साइड पर, पेशावर, क्वेटा, पेशावर की तरफ, तो वो फिर आपको मिलेगा <clears throat> fourth day, maximum fifth day, नहीं तो फोर्थ डे। कुछ हमारे कस्टमर ऐसे हैं उनका आउट ऑफ सर्विस एरिया आया था, वहाँ पे डिलीवरी सर्विस अवेलेबल नहीं थी, तो हमने यहाँ के ऑफिस के थ्रू उनसे कोऑर्डिनेट करके वहाँ के ऑफिस से तो वहाँ उनको उनके पार्सल डिस्पैच करवाए हैं। अभी तक कोई एक भी ऐसा कस्टमर नहीं है जिसको उसका पार्सल ना मिला हो। अगर कोई ऐसा कस्टमर है तो वो हमें व्हाट्सएप इस पर यूट्यूब पे कमेंट कर सकता है कि मुझे अभी तक मेरा पार्सल नहीं मिला है। हर एक को पार्सल हमने, वो लेट ज़रूर हो गया, दो से तीन दिन लेट हो गया, लेकिन उसको पार्सल रिसीव हो गया। तो हम फुली तब तक हम हंड्रेड परसेंट कस्टमर के साथ कोऑपरेट कर रहे होते हैं। हम उस उस चैट को हम पिन अप कर देते हैं सबसे टॉप पर, ताकि उसका कोई भी मैसेज आए हमें फ़ौरन से मिले। अगर उसको पार्सल नहीं मिल रहा तो हम उसके लिए एफ़र्ट्स करें और वहाँ के राइडर का हम नंबर भी उनको प्रोवाइड करते हैं, पिक शेयर कर देते हैं, उनके फ़ोन नंबर्स की जो हम यहाँ से ऑफिस से डाटा निकलवाते हैं वो उनसे कोऑर्डिनेट करके पार्सल रिसीव कर लेते हैं। तो पार्सल्स की भी कोई टेंशन नहीं आती, हम वहाँ तक भी, क्योंकि आपने काफ़ी जगहों से पार्सल मंगवाए होंगे, वहाँ पे अगर आउट ऑफ सर्विस एरिया आता है आपको आपके लिए प्रॉब्लम आती है, कोई आपके पास सेलर जो है ना वो कोऑपरेट नहीं करता, लेकिन हम कोऑपरेट करते हैं, हम पार्सल उन तक डिलीवर करवाते हैं। और ऑफिस के कंप्यूटर से जो उनका फ़ोन नंबर्स वहाँ के राइडर्स का डिस्प्ले में आता है, कौन से राइडर के पास है, वो कब डिलीवर करेगा, वो उसका स्क्रीनशॉट हम उन्हें शेयर कर देते हैं। ऑफिशियल जो स्क्रीनशॉट आता है वो शेयर कर देते हैं और वो उनसे खुद भी कांटेक्ट कर लेते हैं, ऑफिस वाले भी कांटेक्ट करके वहाँ तक डिलीवरी पॉसिबल कर देते हैं। तो ऑल ओवर पाकिस्तान हमारी डिलीवरीज़ अवेलेबल हैं। ये कहीं पे दो तीन जगह पे ऐसा मसला आया था जो कि बिल्कुल छोटे गांव हैं, देहात हैं, वहाँ पर ये प्रॉब्लम आई थी, वहाँ तक भी हमने पार्सल डिलीवर करवा दिए। तो आप भी हमें ऑर्डर प्लेस कर दें हमारे व्हाट्सअप नंबर पे। पेमेंट मेथड मैंने आपको बता दिया है, प्राइसेस वगैरह सारी चीज़ें उसके ऊपर शेयर कर दी जाएंगी। फ़िलहाल इन बैटरी पैक्स की जो प्राइसेस चल रही हैं वो fifty eight to sixty rupees पर वाट चल रही हैं। तो ये इसका प्राइस रेट है। अक्सर लोग प्राइसेस पूछ रहे होते हैं कितनी प्राइस है, तो भाई इतनी प्राइस है। अब आप 10 एम्पेयर बनवाएं, 15 बनवाएं, 18, 20, 30, 25, 40, 45, 48, 100 एम्पेयर, 200 एम्पेयर, जितने भी एम्पेयर का आप बैटरी पैक बनवाएंगे उसके वाट्स के हिसाब से प्राइस होती है और एक्चुअल जो प्राइस आपकी निकलती है with delivery according to city, तो वो सारी चीज़ें फिर हम आपसे व्हाट्सअप पे डिस्कस कर लेते हैं, क्योंकि उस पर काफ़ी चीज़ें डिस्कस होती हैं। आपका लोड कितना है, आपका सिटी एरिया, वहाँ पे डिलीवरी कॉस्ट कितनी पड़ेगी, कितने डेज़ में आपका ऑर्डर जो है ना आपको रिसीव हो जाएगा, सारी चीज़ें डिस्कस करने के बाद फिर हम डिस्पैच कर देते हैं। तो व्हाट्स इस पे यूट्यूब पे इतनी सारी चीज़ें डिस्कस नहीं हो सकती हैं, तो इसलिए हम व्हाट्सअप को प्रेफर करते हैं। तो ऑर्डर प्लेस करने के लिए आप व्हाट्सअप नंबर पे कांटेक्ट कर लें। ज़बरदस्त, अच्छी और बेहतरीन बैटरीज इंशाल्लाह आपको प्रोवाइड की जाएंगी।